तो दोस्तों एक और नई वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Xiaomi की तरफ से जो अपकमिंग अपडेट आने वाले हैं आपके Redmi Note 7 7s और Redmi Note 7 Pro device के लिए और Redmi Note 8 device के लिए वो इंडिया में कब तक देखने को मिलेंगे, कब तक रोल आउट किया जाएगा, तो पूरा वीडियो एंड तक देखते रहना, पूरी जानकारी देने वाला हूँ। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि आपके Redmi Note 7 Pro device के लिए, Redmi Note 7 7s device के लिए इंडिया में MIUI 12.5 का अपडेट रिलीज़ किया जा चुका है, लेकिन आपकी Redmi Note 8 device के लिए दिया नहीं गया है अपडेट अभी तक। जैसा कि आप सभी लोग देख सकते हैं कि आपके Redmi Note 7 7s के लिए चाइना में एक नया अपडेट रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है, जिसका हमें वर्जन देखने को मिलता है 12.5.7.0। साथ ही साथ आपके Redmi Note 7 Pro device के लिए चाइना में एक नया अपडेट आ चुका है, जिसका मी वर्जन देखने को मिलता है 12.5.4.0। साथ ही साथ आपके Redmi Note 8 device के लिए भी चाइना में MIUI 12.5 और Android 11 का अपडेट रिलीज़ किया जा चुका है। तो आप लोगों को आपके Redmi Note 7 7s और 7 Pro device के लिए नया अपडेट इंडिया में आने वाला है, वो आप लोगों को दो मंथ के अंदर देखने को मिलेगा या फिर डिले होगा अपडेट। साथ ही साथ आपके Redmi Note 8 device के लिए Xiaomi की तरफ से कंफर्म किया गया है कि MIUI version 12.0.1.0 के साथ में Android 11 का अपडेट आपके Redmi Note 8 device के लिए इंडिया में बहुत ही जल्दी अपडेट आने वाला है। तो अगर आप लोग Redmi Note 8 या फिर Redmi Note 7 7s और 7 Pro device को यूज करते हैं तो आप लोगों को बहुत ही जल्दी नया अपडेट इंडिया में देखने को मिलेगा, अगर आप लोग इन सभी डिवाइसेस में से किसी भी डिवाइस को यूज करते हैं। और जैसे ही कोई नया अपडेट इंडिया में रोल आउट होना स्टार्ट हो जाता है तो उसका सबसे पहले इन्फॉर्मेशन साथ में सबसे पहले OTA link पाने के लिए आप लोग हमारे Telegram channel technicalshivamji को ज्वाइन कर लीजिए। उसका जो लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अगर वह लिंक ऊपर नहीं हो रहा तो आप लोगों को सिंपली टेलीग्राम पर Technical Shivam Ji सर्च कर लेना है, जैसा कि आप सभी लोग देख सकते हैं, और ज्वाइन कर लेना है ताकि आप लोगों को सबसे पहले इन्फॉर्मेशन साथ में OTA link मिले। सो गाइस फाइनली ये था आज की इस वीडियो में। मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो को पसंद होगी। वीडियो पसंद हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ जो लोग इन सभी डिवाइसेस में से किसी भी डिवाइस को यूज करते हैं। साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दीजिए और ऐसे वीडियो देखने के लिए मैं मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।